एवरीवन, एमपी jail prahari के Previous year questions में मैथ्स का ये है पार्ट 11 और इस वीडियो में लिए हैं 3 अक्टूबर के शिफ्ट 1 के क्वेश्चंस। फर्स्ट है, Ramu adds 50 ml of water to every 100 ml of milk. How many ml of water does he add if if there is 800 ml of milk? प्रति 100 मिलीलीटर दूध में वो 50 मिलीलीटर पानी मिलाता है। 100 में 100 मिलीलीटर में वो 50 मिलीलीटर पानी मिला रहा है। तो यहाँ से हम एक बराबर निकाल लेते हैं। एक इस 100 को डिवाइड में ले जाएंगे तो 50 बाय 100 ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ मिलेगा 1 by two. One equal to one by two, मतलब वन एम एल दूध में वो one by two M L पानी मिलाता है। और हमसे पूछा है कि 800 मिलीलीटर दूध में कितना मिलाएगा, तो यहाँ दोनों साइड 800 800 का मल्टीप्लाई कर देंगे, equal to 800 into one by two. Two से इससे कैंसिल करेंगे तो 400 बार कैंसिल हो जाएगा ये। तो यहाँ से मिला कि 800 मिलीलीटर दूध में वो 400 मिलीलीटर पानी मिलाता है। 400 थर्ड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं कि 100 में वो 50 पानी मिला रहा है, मतलब 100 का आधा हो गया 50, तो आधा पानी मिलाता है वो। और पूछा है कि 800 मिलीलीटर दूध में कितना पानी मिलाएगा, तो 800 का आधा कर देंगे, 800 का आधा होता है 400, तो 400 मिलीलीटर पानी वो मिलाएगा। 400 थर्ड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, how many match boxes of size 4 into three into one point five centimetre can be packed in a cardboard box of size 30 into thirty into twenty centimetre. इतनी डायमेंशन वाले गत्ते के एक बॉक्स में इतनी डायमेंशन वाले आकार के माचिस के कितने डिब्बे पैक किए जा सकते हैं। तो हम मान लेते हैं कि माचिस के एन डिब्बे कार्डबोर्ड के एक बॉक्स में पैक किए जा सकते हैं, मतलब गत्ते के एक बॉक्स में माचिस के एन डिब्बे पैक किए जा सकते हैं। यहाँ से हम वॉल्यूम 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 को निकाल कर बराबर रखेंगे दोनों में। ये लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट दी गई है, मतलब ये एक क्यूबॉइड है, घनाभ है, और घनाभ का वॉल्यूम कैसे निकालते हैं, तीनों का मल्टीप्लाई कर देते हैं। वॉल्यूम मतलब आयतन, तीनों का मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो हमने माना कि एन डिब्बे, माचिस के एन डिब्बे पूरे इस कार्डबोर्ड के बॉक्स में आ जाएंगे, तो हमने मान लिया एन, और एक माचिस के डिब्बे का आयतन निकालेंगे, मान लेते हैं कि वी एम है, और कार्डबोर्ड के बॉक्स के कार्डबोर्ड बॉक्स का वॉल्यूम या गत्ते के बॉक्स का आयतन मान लेते हैं कि वी सी है। अब यहाँ पर हम वैल्यू रखेंगे, एन की जगह पर एन इंटू मैच बॉक्स की, मैच बॉक्स की डायमेंशन दी गई है four into three into one point five, four into three into one point five. तो इस तरह से इसका वॉल्यूम निकल आएगा। एक माचिस के डिब्बे का वॉल्यूम निकालकर हमने एन में मल्टीप्लाई कर दिया है तो हमें क्या, क्या मिलेगा, पूरे कार्डबोर्ड का वॉल्यूम मिल जाएगा, इसलिए हमने वीसी के बराबर इसको लिख दिया है। अब वीसी ये है thirty into thirty into twenty. अब यहाँ से हम एन की वैल्यू निकालेंगे, कैंसिल कर लेते हैं, ये पॉइंट हटाएंगे तो डिवाइड में एक टेन मिल जाएगा। ये थ्री से थर्टी टेन बार कैंसिल होगा और फोर से ये ट्वेंटी फाइव बार और ये थर्टी फिफ्टीन से टू बार, तो ten into two into five hundred मिला। और ये डिवाइड में टेन एक पहले से है तो इसका मल्टीप्लाई कर देंगे इस टेन में तो ये वन थाउजेंड मिल जाएगा। तो एन इक्वल टू हमें मिलेगा वन थाउजेंड। तो वन थाउजेंड डिब्बे मैच बॉक्स के एक पूरे कार्डबोर्ड के बॉक्स में पैक हो जाएंगे। तो गत्ते के एक बॉक्स में हज़ार माचिस के डिब्बे पैक किए जा सकते हैं। हज़ार सेकंड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, a motor boat travels at a speed of 18 kilometre per hour, how much time will it take to go 90 kilometre. एक मोटर बोट प्रति घंटे 18 किलोमीटर की चाल से यात्रा करती है, 90 किलोमीटर जाने में यह कितना समय लेगी। यहाँ पर टाइम पूछा है, फॉर्मूला होता है speed equal to distance upon time, चाल बराबर दूरी बटे समय। चाल स्पीड हमें दी गई है 18 इक्वल टू डिस्टेंस या दूरी दी गई है 90 और टाइम समय की जगह हम लिख लेते हैं टी। अब इस टी को हम यहाँ ले जाएंगे, 18 को डिवाइड में लेके आएंगे तो टी इक्वल टू मिलेगा 90 डिवाइड 18, इसे 18 से कैंसिल कर देंगे तो 5 मिलेगा, तो t equal to five hours, समय आ जाएगा 5 घंटे। 5 घंटे सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट है, zero is the blanks for all rational numbers, शून्य सभी परिमेय संख्याओं के लिए है। ये आइडेंटिटी होती है, zero is the additive identity for all rational numbers. Additive identity या योगज सर्वसमता मतलब जैसे किसी रेशनल नंबर में हम ज़ीरो जोड़ेंगे तो हमें वही नंबर मिलेगा। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ज़ीरो एक एडिटिव आइडेंटिटी है फॉर ऑल रेशनल नंबर्स, सभी परिमेय संख्याओं के लिए यह योगज सर्वसमता है। तो सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट है find the cube root of, इसका क्यूब रूट निकालना है, घनमूल निकालना है। ये बहुत बड़ा नंबर है, इसको मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं कि लास्ट के डिजिट देखते हैं और फिर छोटा नंबर लेते हैं जो कोई भी क्यूब से कम हो, ऐसा कोई नंबर लेते हैं जिसका क्यूब बाकी बची हुई संख्या से कम हो। पर इसे हम ऑप्शन से मैच करके आंसर निकालेंगे। यहाँ पर हम जब इस इसका घनमूल निकालना है तो मतलब दिए गए ऑप्शन में से कोई एक नंबर का क्यूब करने पर तीन बार मल्टीप्लाई करने पर हमें ये दिया हुआ नंबर मिलेगा। मतलब किसी भी एक नंबर का तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें ये मिलेगा। तो हम क्या करते हैं, यूनिट डिजिट का मल्टीप्लाई कर लेते हैं तीन बार। जो यूनिट पर जो यूनिट डिजिट पर है, इकाई अंक पर नंबर है, उसका हम क्यूब निकालेंगे। फर्स्ट ऑप्शन में है फाइव थ्री फोर, इसमें यूनिट डिजिट है, इकाई अंक है फोर, फोर का क्यूब होता है सिक्सटी फोर और यहाँ से हमें यूनिट डिजिट पर क्या मिल रहा है फोर, लेकिन दिए गए नंबर में यूनिट डिजिट पर है टू, तो हमें टू नहीं हमें फोर चाहिए था, तो ये गलत हो जाएगा। हम यहाँ पर टू देखेंगे कि टू दिए गए ऑप्शन में से कहाँ पर हमें लास्ट में टू मिलेगा, तो यहाँ पर हमें मिल रहा है फोर, तो ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट में देखते हैं फोर फोर थ्री सिक्स, यहाँ पर यूनिट डिजिट पर है सिक्स, सिक्स का क्यूब होता है टू वन सिक्स, यहाँ पर यूनिट डिजिट पर मिला सिक्स, पर हमें चाहिए टू, तो ये भी गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है फोर टू एट, इसकी यूनिट डिजिट है एट, एट का क्यूब होता है फाइव वन टू, इसकी यूनिट डिजिट पर मिल रहा है टू और दिए गए नंबर में भी यूनिट डिजिट पर टू है, तो ये हो सकता है। थर्ड ऑप्शन को हम रखेंगे कि सही आंसर हो सकता है, लेकिन इसे टिक नहीं करेंगे क्योंकि एक ऑप्शन और बचा हुआ है। अगर दो नंबर सेम आए तो दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट करना पड़ेगा। फोर्थ ऑप्शन हम देखते हैं फोर थ्री टू, यहाँ पर है टू यूनिट डिजिट पर, टू का क्यूब होता है एट, पर हमें चाहिए टू, तो ये गलत हो गया। फोर्थ ऑप्शन भी गलत है, तो इस नंबर का क्यूब रूट हो जाएगा four two eight, third option. Next है A shopkeeper buys goods worth of rupees 7820 and sells them after increasing its price by 25%. Find the new price. एक दुकानदार सेवन एट टू जीरो रुपये का सामान खरीदता है और इसकी कीमत 25% तक बढ़ाने के बाद उन्हें बेच देता है। नई कीमत ज्ञात करें। कीमत ये दी गई है और 25% बढ़ाने के बाद उसे बेच रहा है, तो इसको हम ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं कि सेवन एट टू जीरो का 25% निकालेंगे और उसको सेवन एट टू जीरो में जोड़ देंगे, तो भी ऐसे हमें आंसर मिल जाएगा। पर इसको हम थोड़ा शॉर्ट कर रहे हैं, परसेंट को हम पहले ही जोड़ ले रहे हैं। टोटल होता है हंड्रेड परसेंट, कीमत हंड्रेड परसेंट होती है और इसमें पच्चीस परसेंट बढ़ा रहा है वो, तो पच्चीस हम डायरेक्ट ऐड कर देते हैं इसमें पच्चीस परसेंट, तो hundred plus twenty five one twenty five percent, तो सेवन एट टू जीरो का हम one twenty five percent find कर लेंगे।
वन ट्वेंटी फाइव परसेंट है तो डिवाइड में हम एक हंड्रेड लिखेंगे क्योंकि परसेंट का साइन हटा रहे हैं, और सेवन एट टू ज़ीरो। अब इसे कैंसिल करेंगे, ट्वेंटी फाइव से ये कैंसिल होगा फाइव बार और ये हंड्रेड फोर बार। सेवन एट टू ज़ीरो को कैंसिल करते हैं फोर से, ये वन बार और नाइन से थर्टी सिक्स और फाइव ट्वेंटी और ये फाइव बार twenty one nine five five मिला, और यहाँ पर ये फाइव है तो फाइव का मल्टीप्लाई भी हम इसमें कर देंगे, तो ट्वेंटी फाइव और thirty twenty five twenty seven ये मिल जाएगा सेवन और ये टू, तो ये सेवन और फाइव और ये nine, nine seven seven five, इसका आंसर हो जाएगा nine seven seven five, second option. Next है इवेल्युएट, इसको सॉल्व करना है। बॉडमास के अकॉर्डिंग इसे सॉल्व करेंगे तो बॉडमास में सबसे पहले ब्रैकेट, ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, तो इसको हम छोड़ देते हैं अभी यहीं, इस वाले पार्ट को सॉल्व करते हैं। Minus three into minus one, minus minus plus हो जाएगा, three into one three, minus यहाँ पर माइनस टू इंटू सेवन है, minus two into seven minus के फोर्टीन, अब ये माइनस है और ये माइनस है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, three plus fourteen, three plus fourteen seventeen आया, लेकिन स्टार्टिंग में माइनस फिफ्टी वन भी लिखा था, तो माइनस फिफ्टी वन डिवाइड यहाँ से हमें मिला था सेवनटीन। अब हम इसको डिवाइड कर देंगे, माइनस फिफ्टी वन से माइनस फिफ्टी वन को डिवाइड करेंगे सेवनटीन से, तो ये थ्री बार कैंसिल हो जाएगा और एक माइनस लगा हुआ है तो एक माइनस हम आगे लगा देंगे, minus three, second option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, if the abscissa of a point is minus ten and the ordinate is minus seven then the point is, यदि एक बिंदु का भुजांक माइनस टेन है और कोटि कोटि अक्ष माइनस सेवन है तब बिंदु है। एक्स वाई एक्सिस पर ये होता है एक्स और ये होता है वाई, यहाँ पर पॉजिटिव वैल्यूज रहती हैं एक्स की, यहाँ पर नेगेटिव, ये वाई की पॉजिटिव ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ नेगेटिव। कोई भी पॉइंट होता है एक्स वाई एक्सिस पर एक्स वाई, तो इसमें पहला नंबर जो होता है वो होता है भुजांक या एब्साइसा, दूसरा होता है ऑर्डिनेट या कोटि। तो यहाँ पर एब्साइसा दिया है भुजांक माइनस टेन, तो माइनस टेन कॉमा कोटि या ऑर्डिनेट माइनस सेवन दिया है तो यहाँ पर हम माइनस सेवन लिखेंगे, तो पॉइंट आ जाएगा minus ten comma minus seven, fourth option right answer हो जाएगा।
नेक्स्ट है give the expression for the following. इसके लिए एक एक्सप्रेशन देना है, व्यंजक बताना है हमें। ये स्टेटमेंट यहाँ पर दी गई है। P is multiplied by three and two is subtracted from the product. P को थ्री से गुणा करना है तो P को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर गुणनफल से दो घटाना है, मतलब टू सब्ट्रैक्ट करना है जो प्रोडक्ट मिलेगा उससे। प्रोडक्ट हमें मिला ये, इसमें से टू को माइनस करना है, इतना मिला हमें। अब p इंटू थ्री, इसको थ्री पी लिख सकते हैं, माइनस टू, ये एक्सप्रेशन हमें मिल जाएगा। इसको मैच करें तो थर्ड ऑप्शन से मैच हो रहा है, थर्ड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है one of the sides and the height to that side of a parallelogram are four centimetre into three centimetre respectively, find the area of the parallelogram. एक समानांतर चतुर्भुज की एक भुजा एवं ऊंचाई क्रमशः चार और तीन दी गई है, समानांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करें। एरिया निकालना है पैरेललोग्राम का। ये पैरेललोग्राम है, इसकी एक भुजा चार दी गई है और हाइट दी गई है तीन। एरिया ऑफ पैरेललोग्राम का फॉर्मूला होता है बेस इंटू हाइट या आधार इंटू ऊंचाई। आधार यहाँ पर दिया गया है फोर, ऊंचाई थ्री, मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेल्व मिलेगा और यूनिट थी सेंटीमीटर में तो सेंटीमीटर स्क्वायर लग जाएगा। इसका एरिया आ जाएगा twelve centimetre square. Twelve fourth option right answer हो जाएगा। तो ये था लास्ट क्वेश्चन आज के वीडियो का। इसके आगे के क्वेश्चन हम इसके नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। Thank you.